नमस्कार दोस्तों सुवीदय चैनल में आपका स्वागत है आज हम बात करेंगे ओजोन लेयर डिप्लीशन की जिसको बोलते हैं ओजोन परत का खशय ओजोन परत का खशय इसके बारे में बात करने से पहले जाना जरूरी है कि वायू मंडल क्या है तो वायू मंडल जो है वो हम क्या सकते हैं जिसमें विअ भीनःप्रकार की गैसों का लांकिट उमारी प्रत्थी के ऊपर है जिससे हम वायू मंडल क्याथे हैं वायू मंडल के अंदर सरभातिक जो गैस प्रेजन है वो है नाईट्रोजन गैस जो की 78% लगभग प्रेजन होती है उसके अलावा ऑक्सिजन गैस प्रेजन होती है जो की लगभग 21% होती है तथा कारबन डाई ऑक्साइड गैस 0.03% इसके अलावा कुछ निश्क्री गैसें आरगन, नियोन और वाटर वैपर यह सब हमारे वायू मंडल में उपस्थित हैं। जब भी हम एबायोटिक फेक्टर्स की बात करते हैं, तो हम तीन फेक्टर्स मुख्यू रूप से लेते हैं। एपका यह सब्कुतिक अब ढकते हैं। अब जब हम एट्मोस्थियर की बात कर रहे हैं। तो atmosphere on the basis of temperature it is present in various layers atmosphere is present in two various layers उसमें जो सबसे नीचे प्रत्वी की सतह के जो सबसे पास वाली layer है उसे बोला जाता है troposphere यक शोब मंडल जिसे बोलते है troposphere जो है प्रत्वी की सतह से लेकर 12 km तकी उचाई पर पाई जाती है दूसरी जो layer है दूसरी layer होती है stratosphere समताप मंडल जिसे बोलते है यह प्रत्वी क्षोब मंडल जो की 12 km तक रहती है 12 km से लेकर 50 km तक उचाई का जो क्षेत्र होता है वो होता है stratosphere का उसके बाद होता है mesosphere मेजस्वेर, फोर्थ होता है थर्मोस्वेर, ऐक्सो इस्वेर, एक्सो इस्वेर, ठीकिये रेग़े मेजस्वेर, 5 layers हैं, हमारे वायू मंडल की प्रत्वी के सबसे निकट, ट्रोपोइसफेर, उसके बाद स्ट्रेटोइसफेर, उसके मीजोइसफेर, ठर्मोइसफेर और एक्ड़ोइसफेर अब बात करते हैं ozone layer, ozone layer atmosphere की कौन सी layer में present है, कई बार कई competitive exams पर भी ये question आता है, तो इसका जो सही answer होगा वो है stratosphere, समसाफ मंडल वाला जो खिशेतर है, वहाँ पे ozone layer present होती है, होगे, तो main चीज आपको पता होने चाहिए कि ozone layer कहां present है, stratosphere वाला जो portion है, जो की प्रत्वी की सतह की 12 km उचाई से लेकर 50 km तक की उचाई में होता है, तो वहीं पर present होती है हमारी ozone layer, ozone layer अगर आप देखेंगे oxygen, तो oxygen किस से मिलकर बनी है, it is made up by two atoms of oxygen and जब हम बात करते हैं O3 की, क्योंकि ozone का अगर आप chemical formula देखेंगे तो होता है O3, so it is made up by three atoms of oxygen, if three atoms of oxygen are there, it will form O3, ozone, ozone जो है, हम बच्चपन से भी पढ़ते आ रहे हैं कि ozone ultraviolet या पराबैगनी किर्णों से हमारी सुरक्षा करती है, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि ozone अगर समताप मंडल में है, stratosphere में present है, उस condition में it is one protecting layer, जो कि हमें ultra वाले trace से बचाती है, उनसे protect करती है, लेकिन अगर ozone, gas, troposphere में present होगी, हमारे atmosphere में present है, अर्थ के ज्यादा पास में है, 0 से 12 km के अंदर अगर वो present है, तो वो ही ozone जो gas है, वो एक polluting gas की तरह होगी जाती है, तो ओजोन, gas की बात आपको मेशा याद रखना है, कि इफ ozone is present in a stratosphere, in the form of ozone layer, it will be useful because it will protect us from ultraviolet trace, but if it is present in troposphere, it is one harmful and dangerous gas, because it is one type of polluting gas, तो यह जनरल बात हो गई, अब क्या हो रहा है कि formation कैसे होता है ozone का, वायू मंडल में या stratosphere में, तो stratosphere में oxygen O2 जो है, वो ultraviolet trace की presence में, it will be dissociate into free radicals of oxygen, तो oxygen के दो मुक्त मूलकों का निर्मान होता है, और वापस oxygen O2 जो है, वो oxygen के एक मुक्त मूलक से, ultraviolet trace की presence में reaction करकर O3 का formation करती है, तो O3 का formation and dissociation एक तरीका balance चलता रहता है, अगर हम overall reaction देखें, तो 3O2, it will give 2O3, तो यह तो हुआ formation of ozone, अब हम बात करते हैं कि जो thickness है, ozone की, वो एक unit के मार्धियम से नापी जाती है, measure की जाती है, और unit को बोलते हैं, Dobson unit, D, Capital D and Capital U, तो unit का नाम है Dobson unit, Dobson unit के मार्धियम से, ozone layer की thickness को नापा जाता है, अब ozone layer, जो है, वो धीरे-धीरे कम होती जा रही है, उसी को बोला गया है ozone hole, तो क्या कारण है जिनकी वज़े से ozone layer जो है, वो धीरे-धीरे कम होती जा रही है, उसका खिशाय होता जा रहा है, तो जब मेन कारण है, वो है एक gas, जो है chlorofluorocarbon, CFC, chlorofluorocarbon का उप्योग मुख्य रूप से refrigerator और air conditioners में किया जाता है, जो की stratosphere में जाकर, O3 को dissociate कर देती है, इसके अलावा जो दूसरे रीजन है, जिन कई nitrogenous fertilizers का यूज़ किया जाता है, ये जो nitrogenous fertilizers हैं, वो भी ozone gas के शय के मुख्य कारण है, तीसरा रीजन हो सकता है, supersonic जो aircraft हैं, उनकी वज़े से भी ozone layer depletion हो रहा है, then space shuttle की वज़े से, due to nuclear explosion, so all these are the main reason for ozone layer depletion, and now what is the mechanism with the help of chlorofluorocarbon, क्योंकि जो main responsible gas है, ozone layer depletion की, वो है chlorofluorocarbon, तो क्या होता है, in stratosphere mainly, CCL2-F2, यह जो chlorofluorocarbon है, यह troposphere में बहुत ही निश्क्रिय गयस है, और ऐसे बहुत हलकी गयस होती है, तो जब यह stratosphere में जाएगी, तो CCL2-F2, यह chlorofluorocarbon का formula है, it react with ultraviolet rays, and उसमें से क्या होता है, क्लोरीन का जो एक molecule है, वो chlorine का एक मुक्त मूलग जो है, वो अलग हो जाएगा, और Cl plus CCLF2, अब यह जो मुक्त मूलग है chlorine का, यह oxygen से reaction करता है, और बनाता है ClO plus O2, अब इसी तरह से O3 जो है, वो dissociate होती रहती है O2 एवं O में, अब यहाँ पर क्या होता है, कि यह जो oxygen atom है, यह react करता है ClO से, यह oxygen atom react करेगा ClO से, and again it will be dissociate O3, तो यह O plus ClO, it will form Cl plus O2, and यह जो chlorine free radical है, it will react with O3, और वापस convert कर देगा ClO और O2 में, ओके, तो यह एक तरीक, यह पूरी reaction जो है, यह mechanism को बताती है, तो यह Cl plus O3 in the form of H-new, and then it will be converted into ClO and O2, ओके, now, so that is the mechanism of ozone layer depletion, and main reason is Clorofluorocarbon, now, which type of effects can be taken in atmosphere as well as in human beings and plants, जब भी Ozone layer का अक्षय होता है, तो इसका main effect, जो है, एक तो, में काम क्या है Ozone layer का हमें परापेंगनी केर्णों से हमारी रक्षा करना, अगर Ozone layer धीरे धीरे कम होती जाएगी, तो जितनी भी Ultra Voilet rays है, Sunlight से तीन प्रकार की rays एर्थ पर आती है, Visible rays, Ultra Voilet rays, और Infra Red rays, उनमें जो सबसे डेंजरस रेंजरस होती है, स्किन कैंसर टाइप प्रॉब्लम्स जो है वो आएंगी, सिमिलरली प्लांट्स की ग्रोथ पर एफेक्ट होगा, क्लाइमेट चेंज विल भी टेक प्लेस, ग्लोबल वामिंग और Ozone layer डिप्लेशन, को रिलेशन हम कह सकते हैं, क्योंकि अगर Ozone layer का डिप्लेशन ज्यादा होगा, तो अर्थ का टेंपरेचर, पोलर आइस कैप्स जो है, वो ज्यादा मैल्ट होंगे उसकी वज़े से, जो ग्लोबल वामिंग और ये आपस में, Ozone layer डिप्लेशन आपस में इंटर रिलेटेट हैं, तो ये सारे एफेक्ट्स होंगे, Ozone layer depletion की वज़े से, अब measures for protecting ozone depletion, अब जितने भी हमने substances पढ़े, उन सभी substances को, chlorofluorocarbon हो गया, या nitrogenous components हो गया, कुछ hydroxyl ions भी होते हैं, जिनकी वज़े से, Ozone layer का depletion होता है, तो इन सभी substances को बोलते हैं, ODS, Ozone Depletion Depletion Substances, ये जो ODS हैं, ऐसे substances को कम करने के लिए, उनको reduce करने के लिए, एक कमेटी बनी तीस कंट्रीज की, और 1987 में एक global agreement हुआ, जिसमें एक Montreal Protocol को जारी किया गया था, और Montreal Protocol का मुख्य उद्देश ये था, जितने भी ODS हैं, Ozone Depletion Substances, उनको धीरे-धीरे reduce किया जाए, और उनकी जगे कुछ दूसरे प्रकार के Substances का उप्योग किया जाए, ठीक है, तो ये Protecting Ozone Depletion, हम किस प्रकार से और कम कर सकते हैं, तो पहला, जो हम देखते हैं, कि हमें किस प्रकार से Ozone को Depletion को बचाना है, तो पहला रीजन तो क्या होगा, कि हम क्लोरो-फ्लोरो-कार्बन का जो अधिक साथी कुत्पादन हो रहा है, उस पर रोक लगाए, इस प्रकार के रेफ्रिजरेटर, या AC का यूज किया जाए, जहां पर CFC जो है, इको फ्रेंडली हो, एन्वार्मेंट फ्रेंडली हो, ऐसा करने सब्सक्राइब हो सकता है, कि Ozone layer depletion को हम कम देखे,